दोस्तों, आज अमेरिकी राष्ट्रपति ने अचानक यूक्रेन पहुंचकर दुनिया को आश्चर्य में डाल दिया है। आखिर युद्ध और हवाई हमलों के बीच इतनी खतरनाक जगह में अमेरिकी राष्ट्रपति क्यों पहुँच गए? अमेरिकी राष्ट्रपति के यूक्रेन पहुँचने का कई देश अलग-अलग मतलब निकाल रहे हैं, लेकिन असली वजह यह है कि यूक्रेन युद्ध न रोक पाने की वजह से जो बाइडेन की जो लोकप्रियता कम हो रही थी, साथ में अमेरिका के महाशक्ति होने पर भी सवाल उठने लगे थे। जिस प्रकार से अमेरिका के भरोसे यूक्रेन बर्बाद हुआ है, अब भविष्य में अमेरिका पर कोई भरोसा नहीं करेगा। खुद अमेरिका में jo baidon की लोकप्रियता गिरती जा रही थी और फिर से लोग डोनाल्ड ट्रंप को याद करने लगे थे। jo baidon यूक्रेन पहुंचकर ये दिखाना चाहते हैं कि अमेरिका आज भी दुनिया का शक्तिशाली देश है और वो जब चाहे जहां चाहे दुनिया में जा सकते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति का यूक्रेन दौरा यूक्रेन का समर्थन कम, अमेरिका का शक्ति प्रदर्शन ज़्यादा नजर आता है। तमाम प्रतिबंधों के बावजूद भी रूस अभी तक यूक्रेन के साथ युद्ध लड़ रहा है। पूरा यूरोप और अमेरिका भी युद्ध रोकने में नाकाम रहे हैं। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो बाइडेन का ये अपनी कमजोरी छुपाने का प्रयास है। jo baidon के इस दौरे से रसिया कोई ऐसा कदम उठा सकता है कि अमेरिका ने जो बढ़त बनाने की कोशिश की है उसको कम किया जा सके। अगर इसके नतीजे की बात करें तो यूक्रेन के लिए ये ज़्यादा भयानक साबित हो सकते हैं।